तो दोस्तों, आज हम बनाने वाले हैं गुड़ और आटे का मीठा पूड़ा, लेकिन हम बनाएँगे इसे तवे पे ही। ये त पूड़ा मेरी मम्मी बनाने वाली हैं, क्योंकि मैं उनके घर पे आई हुई हूँ, इसीलिए इसके हम इंग्रेडिएंट्स भी देख लेते हैं। तो आटे गुड़ का पूड़ा बनाने के लिए यहाँ मैंने लिया है 200 ग्राम गुड़ और 400 ग्राम आटा। गुड़ को मैंने डेढ़ गिलास पानी में गर्म करके उसको छान लिया था ताकि सारी उसकी जो गंदगी है वो निकल जाए। बाद में इसका एक स्मूथ बैटर मैंने तैयार कर लिया था। जब इसका बैटर तैयार हो जाए और तवा जब अच्छे से गर्म हो जाए तो बहुत ही सावधानी के साथ हम इसके बैटर को तवे पे डालेंगे। इसके बाद आप इसे एक राउंड शेप दे दीजिएगा ताकि इसका जो बैटर है वो एक अच्छे तरीके से फैल जाए, ज़्यादा मोटा ना बने। आप इसको सेकने के लिए घी का या फिर सरसों के तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों, आप इस पूड़े को चाय के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। इस पूड़े को हम मोस्टली मीठा चिल्ला भी बोल देते हैं, जो खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। तो जब चारों तरफ से ये अच्छे से सिक जाए तो बाद में हम इसको पलट देंगे। पलटने के बाद हम इसको दूसरी साइड से भी सेकेंगे। तो दोनों साइड से जब अच्छे से सिक जाएगा तब हमारा ये पूड़ा खाने के लिए तैयार है। तो इसके सेकने में जो टाइम लगता है वो लगता है एक से डेढ़ मिनट। तो देखिए इसका कलर कितना टेम्पटिंग लग रहा है और गुड़ का जो टेस्ट आएगा वो भी बहुत ही अच्छा आएगा। तो ये चिल्ला हमारा बनके रेडी है। अब हम इसे सर्व करेंगे एक प्लेट में। तो लीजिए, ये पूड़ा रेडी है चाय के साथ खाने के लिए। ऐसे ही टेस्टी रेसिपीज़ के अपडेट्स के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।